दोस्तों नमस्कार गुड़ाइमसी माईसेल पंकीत बाशकेई शेयर मैं इस्टार कानपुर दोस्तों आज जालाउन शेत्र में आए हुए हैं जालाउन शेत्र के सिरसा गाह में मौझूद हैं और आज ये मटर का खेत है इस खेत में आज से दस दिन पहले हमने इसमें जो है अगरोफ पूस्टर यूज कराया था खेत के मालिक जो हमारे साथ मौझूद हैं आए ये पताएंगे क्या रिजल्ट इसमें मिला है आएमसी का इन्होंने ग्रोफ पूस्टर टाला है और बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है आई जानते हैं हमारे जो है क्या नामें सर जी है चाहेंगे सर जो है आपको जमने पूस्टर दिया था उसका आपने इस्तेमाल किया तो कैसा आपको खेत लग रहा है क्या रिजल्ट में रहा है कि जब बाकुछ गंडी मोटी चल रही है तो वालकी दिखाई जूस्ट में रहा है और पेड़ की जो मोटाई लंबाई है वह अच्छी है बाकि मटर फूल पे एस टाइम अब इसमें एक बार और पढ़ना है बाकि डीएपी आपने कितनी लगाई यानि एक पोरी डीएपी नोंने लग पर जो है ये तीन वीगे का कुमा के सर दिखाई है पूरा जो है गस्ठीक कुमाली ये तीन वीगे का च्छक है इ कोई भी यूरिया का इस्तेमाल नहीं किसी वी प्रकार जो करें यूरिया शर नहीं डाली और बहुत है अच्छा रिजल्ट है हम चाहेंगे आपको यहां दिखाना कि क्या रिजल्ट है आप देख सकते हैं ये बहुत ही बेतरीन कलर बिलकुल हरा बरा लग रहा और पेंड की जो लंबाई मोटाई है वह बहुत ही अच्छी है और बाकी इस खेत से दो दिन पहले जो है ये दूसरा खेत दूसरा खेत ये जो है लगबक दो दिन का अंतर है इस खेत में इसका मटर आईए हम आपको दिखाते हैं किसमें क्या है तो ये खेत आप देख सकते हैं ये खेत जो है आज के लगबक जो है इनके जो बोने का टाइम था लगबक दो दिन का अंतर है और इनका मटर देखिए है विलकुल जो है बहुत ही बेकार टाइप का लग रहा है पौदों में जान नहीं दिख रही है ये आप देख सकते हैं तो अंतर साफ नजर में आ रहा है बाकी इस खेत में यूरिया और डियपी दोनों चीज़ें लगाई गई हैं लेकिन इस खेत में और इस खेत में जमीन आस्मान का अंतर है बाकी हमारे किसान भाई भी खुछ हैं और लगातार इसका प्रयोग करने के लिए तयार है तो आप